बॉर्निंग बच्चो देखो आप लोगों को जब बोला जाता है दो लिखने के लिए लिख देते हो है ना लेकिन जब बोला जाता है 24, 29, 35 तो थोड़ा गरबराहाट होती है होती है ना जब बोले जाता है 235 लिखो 430 लिखो तो थोड़ा और घबराट हो जाती है कैसे 235 लिखो यानि बड़े बड़े संख्या बोला जाता है तो घबराहाट होती है ना तो आज हम लोग संख्याओं का मेल पढ़ेंगे ठीक है कैसे 2 लिखा जाता है कैसे 200 लिखा जाता है कैसे 235 लिखा जाता है ठीक है तो आज हम लोग पढ़ेंगे कि अलग अलग संख्या ल सकते हैं ठीक है ना और उसको अंकों में भी लिखना हो तो हम आराम से लिख लें हमें घबडा हटना हो समझना है तो इसके लिए मैंने देखो बोड पे कितना अच्छा से बना रखा है और धीरे-धीर समझा रही हूं आप लोग भी ध्यान से समझो ठीक है देखो गिंती आता अप लोग को यह देखो वार तू थ्री फोर फाइल एक से दस तगिंती है नहीं वैसे ही ग्यारा से लेकर यहां बीस तक है पचास सो तगिंती सब को आती है यहां ध्यान से देखो कि एक से लेकर नौ तर अकेला है अकेला है ना लेकिन नौ के बाद जो दस हुआ है इसमें दो संख्या आ गया है यहां पर यह संख्या तीन संख्या हो गया है यह संख्या चार संख्या हो गया है तो इस चीज को समझो कि कहीं एक है कहीं दो संख्या है कहीं तीन संख्या है कहीं चार संख्या है है ना तो इस समका यह क्यों होता है यही आज हम लों समझेंगे ठीक है और बहुत ही easy तरीका से समझेंगे कि जिन्दगी में हम कभी भूलेंगे नहीं ठीक है चायारो तो चलो मेरे साथ देखो यह कोई जादू नहीं होता है इसकी एक समझ होती है समझ होने के बाद आप भी जान जाओगे कि कोई भी संख्या क्या लिखा है और उसको क्या कहते है ठीक है तो उसके लिए हमें इकाई दहाई सैक्रा का फर्मूला समझना पड़ेगा आज हम आप लोगों को सिर्फ इकाई दहाई सैक्रा हजार हजार तक के नंबर को पहचान जाना समझ जाना यही शिखाएंगे ठीक है तो हाथ बाद लो और ध्याद सुनो दहाईbür दहाई दहाई दूसरा होता है सैक्रा तीसरा संख्या होता है और हजार चौथा संख्या होता है जैसे कि कोई भी संख्या लिखे है जैसे चार संख्या हो गया न मैं तो पहला संख्या हो क्या कहेंगे इकाई दूसरे को इकाई तो यह संख्या हो गया ने कि यहां कुछ भी नहीं है तो यहां क्या कर देंगे दस और यहाँ देखो एक सायकरा क्या है तीसरे नमर पर है ना यह सायकरा के जग़ा पर एक लिख दिए अब यहाँ कुछ नहीं है तो क्या लिखाएगा तो सेक्डा का क्या अस्थान होता है स्थान देखिए अस्थान तीसरा है तीसरा है ना पहला दूसरा छोड़के तीसरा अस्थान है सेक्डा का और यह दोनों में कुछ नहीं है तो जीरो और इस नमर को क्या करते है सो और यह हजार का अस्थान कौन सा है चौधा तो यहां एक लिख देंगे यह तीन जगा पर कुछ नहीं है तो क्या कर देंगे जीरो इतना समझ में आगया तो यहां पर इकाही का एक दहाई का जो सेक्ड़ों का हजार का समझ में आगया एक बावर बोलो इकाही का एक दहाई का दो सेक्रा का सोग और हजार का एक अब देखते हैं ठीक है अब इसका पहला संख्या क्या है तो इकाही का एक होता है न जी यह तो अगर एक में पांस से गुना करेंगे कितना होगा पांच है का पांच पांच गुना एक बड़ाबर पांच होगा और यह क्या है तो दहाई का यह छे है अब दहाई का जगा पर क्या होता है जिमाल चे में छे में किसे गुना करेंगे दो तो छे रहाँ का जगा जगा होगा साथ हो गया सिंपल करना है छे पर एक जिरो बैठा दो साथ हो गया है ना और सेक्रा का जगा होता है सो का यहां होता है न जी सो का तो सो से इसमें गुना करेंगे अब क्या करेंगे पांच पर डबल जीरो बैठा देंगे है ना तो यह कितना हो गया और यह है हजार अब हजार के जगा पर कितना था जी एक हजार तो हजार को एक हजार से गुना कर देंगे तो चार हजार में एक हजार से गुना करेंगे कितना होगा अब यह सही है कि गलत है जी तो चलो जोड़ कर देख लेते हैं नहीं तो चार हजार उपर लिख लो उसके बाद पांसो है ना पांसो लिख लो उसके बाद कितना है साथ लिख लेंगे और उसके बाद क्या है जी पाँच अब सब को हम जोड़ेंगे तो पाँच में जीरो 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 जोड़ेंगे कितना होगा पाँच कि जीरो का तो कोई मतलब होता ही नहीं है तो 5 का 5 हो गया 6 में 0-0 जुड़ेंगे तो कितना होगा 6 6 ही होगा और ये 5 में 0 जुड़ेंगे तो 5 और 4 में 4 कुछ भी नहीं है तो 4 का 4 आ गया है न 1 तो ये और ये बराबरा गया 1 तो इतना ध्यान देना है ध्यान से सुनो ये 4 है तो 1000 से गुणा कर लेंगे 4,000 5 है तो 500 बोलना है कि ये 4 है तो 4000 5 है तो 500 500 ये 6 पर 5 कितना होता है 5 तो ये स्मार्ट बनना है थोड़ा दिमाग को त्येज करोगे तब ये तुम लोग 1000 तक कि अंग को अराम से कर लोगे कहीं भी लिखा है तो ये देख लो इकाई, दाई, सेकड़ा हजार बोल दो ये ऐसे काई, दाई, सेकड़ा हजार अब जैसे 1000 के जगे पर 4 है तो 4000 और 5 है तो 5000 9 है तो 9000 8 है तो 5000 यानि 4 कोलं पर 4 एससान पर जो भी संख्या होगा वो 1000 खाऊगा इतने समझ में आ गया 10 है और सैकड़ा तीसरे नमर पर है सैकड़ा कितने नमर पर है 30 तो तीसरे नमर पर कोई भी अंख है ज़िए 1 है तो 100 200 2 है तो 2 है 5 है तो 500 3 है तो 300 7 है तो 700 तो फटाग से बोलना है 4600 अगर 7 लिखा यह तो 700 4000 अगर 3 लिखा है तो 300 ठीक है यहां रस सैकराण जग पर जो लिखा है वो फट से करना है और इसको एकदम जल्दी से बोल देना है है ना ये 6 पर 5 कितना कहते है अगर 6 पर 3 होता तो कितना बोलते है तो इस तरह से इसको fast कर लेना है ठीक है अब इतना समझ में आ गया इसको उतार लो और एक संख्या कमेंट में लिखो और उसको हिंदे में लिखो ठीक है ऐसे जैसे कि मैंने यहाँ पर लिख दिया है 2 का 2 यहाँ 24 दो पर चार 24 यह 245 1435 लिखा है ना यहाँ दो संख्या मैं लिख दी हूँ इस दोनों संख्या को नोट कर लो नोट कर लो और इसको अंक में लिख कर लाना है चलो नोट कर लो